हेलो गुड इवनिंग साथियों, आज फिर से हम एक नए वीडियो के साथ आपके साथ जुड़ चुके हैं जिसका नाम आपके सामने लग चुका है inequality. ये वो चैप्टर है जो आपको बैंकिंग सेक्टर में सर पांच नंबर दिलाएगा। तो बहुत कम टाइम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनाने वाला यदि कोई चैप्टर है तो अपने आप में inequality है। जी हाँ, आप बहुत अच्छे से इस चीज में अच्छे नंबर उठा सकते हैं। तो जुड़ जाइए मेरे साथ और मेरे चैनल पे बने रहिए। जब तक आपका ये वीडियो चल रहा है आपको मेरे साथ बने रहना है। तो चलिए, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब के चैनल OnlyEducationHub पर। स्टार्ट करते हैं हम आज का नया वीडियो, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसमें क्या नया है हमारे सामने। ध्यान से सुनिएगा। पहले हम एक बात कर लें भाई, कुछ क्वेश्चंस के टाइप की बात कर लें कि भाई उसका क्या सिग्निफिकेंस है inequality का, तो किस हिसाब से आपके पास inequality दे रखी होगी, तो इस चीज को जानने के लिए बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। देखिए, दो वेरिएबल पे बेस्ड हम inequality आज पढ़ रहे हैं, राइट। एक्स और वाई वेरिएबल आपके पास है, तीन वेरिएबल की भी inequality आ सकती है, लेकिन आज हम दो वेरिएबल के बारे में बात करने जाएंगे पूरे वीडियो में, राइट। और दूसरी आपके पास होगी क्वाड्रेटिक बेस बच्चे, राइट। सामने जो इक्वेशन मैंने फर्स्ट स्लाइड में लगाई थी वो क्वाड्रेटिक बेस्ड है। जैसा कि आपको बहुत अच्छे से पता है, a x square plus b x plus c is equal to zero, that is called quadratic. मतलब द्विघात समीकरण बोलते हैं हिंदी में इस इक्वेशन को, राइट। तो भाई जहां पावर दो है इसका मतलब ये आपके पास द्विघात समीकरण है, और जहां पावर एक है किसी वेरिएबल की इसका मतलब वो आपके पास सरल समीकरण है या मैं बोलूं लीनियर इक्वेशन है। जैसे मान लो आपके पास लिखा हो बच्चे a x plus b y is equal to c, this is called a linear equation and this is called a quadratic equation. ये दोनों ही एग्जाम्पल या मैं बोलूं दोनों ही इक्वेशन हमारे पेपर में आती हैं, और ये मैंने आपको बताया ये पांच नंबर का चैप्टर है बच्चे। ये बैंकिंग स्पेशली चैप्टर है, बाकी किसी एरिया में एसएससी वगैरह में ये चीजें कभी-कभी आती हैं तो उसमें बस बच्चे दो नंबर का वेटेज होगा या फिर एक नंबर का वेटेज हो सकता है। तो आप बड़े ध्यान से इस चैप्टर को समझने का प्रयास करिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। बच्चे आपको क्या मिलेंगे, बैंकिंग की बात करें तो आपको पांच ऑप्शन मिलेंगे। हमें करना क्या है, एक्स और वाई की दो इक्वेशन गिवन होगी बच्चे, तो उन दोनों इक्वेशन में हमें एक्स और वाई जो वेरिएबल निकाला है इनके बीच में कंपैरिजन करना है। तो कंपैरेटिव ऑपरेटर्स क्या होते हैं, तो कंपैरेटिव ऑपरेटर में ग्रेटर होगा, लेस होगा या इक्वल होगा, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से क्या बन सकते हैं, ग्रेटर इक्वल, लेस इक्वल या सिंपली इक्वल। तो हमारे पास ये पांच ऑप्शंस ब्रैकेट में मिलेंगे, इन पांचों में से एक राइट आंसर हमें बनाने की जरूरत पड़ेगी, राइट। तो आपको ध्यान से इन चीजों को समझना है, ये पांच ऑप्शन में से कैसे हम उन चीजों को टिक करेंगे, राइट। तो ध्यान से समझना स्टार्ट करें। लगाते हैं पहला क्वेश्चन, बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन उसके पहले एक छोटी सी इक्वेशन समझ लो बच्चे।
क्या इक्वेशन, ध्यान समझना। मान लो कभी भी बच्चे Quadratic Equation आपके सामने आ जाए और Quadratic Equation को जब सॉल्व करते हैं तो बच्चे हमको दो मेथड आती हैं। एक तो आती है फॉर्मूला मेथड। अब कुछ बच्चों को फॉर्मूला याद होगा तो फॉर्मूला जैसे मान लो x की वैल्यू निकालना तो भाई क्या लिखते थे, minus b plus minus under root, right, ये लिखते थे b square minus four a c upon two a, यही बात करते थे। तो भाई ये रिलेशन आपके पास क्वाड्रेटिक को सॉल्व करने के फॉर्मूले की है, राइट। एक बार थोड़ा सा क्रॉस चेक कर लेना इस फॉर्मूले को, राइट। तो ये आपके पास बात बनेगी तो आप ऐसे बना सकते हो, ठीक है। या फिर हमारे पास क्या बनती है बच्चे, आपके पास ये बात बन जाती है, या तो हम इसके फैक्टर मेथड लगा दें। ये दो बातें हमारे सामने निकल नजर आती हैं, या तो हम इस क्वेश्चन को फैक्टर मेथड से बना दें या तो हम इसको फॉर्मूला लगा के बना सकते हैं। और ये दो बातें आपको बहुत अच्छे से समझना है, राइट। मैं बीच बीच में आपके दिमाग में डाउट डालता रहूंगा, प्लीज उनको ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा। और यदि मैं कोई चीज बोल रहा हूं कि इसको चेक करिएगा, इसका मतलब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको चेक करना, ये बात ध्यान रखिएगा, राइट। और आपको कमेंट करके बताना है कोई भी यदि दिक्कत आती है तो, ठीक है, ध्यान सुनिएगा। अब सुनो यार बच्चे, आपके पास जो भी Quadratic Equation होगी, ध्यान सुनना, जो भी आपके पास Quadratic Equation होगी उस Quadratic Equation की बात सुनो। यदि Quadratic Equation की बात करें तो हमारे पास हमेशा इक्वेशन में दो तरह के साइन होंगे, ये दो प्लेसेस पे हमेशा साइन होंगे। तो इन साइन की क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है? ये दोनों ही साइन बच्चे या तो प्लस में हो सकते हैं, ये दोनों ही साइन या तो आपके प्लस में हो सकते हैं, या तो हमारे पास एक माइनस एक प्लस हो सकता है, या फिर एक प्लस दूसरा माइनस हो सकता है, या फिर दोनों ही साइन क्या हो सकते हैं, माइनस के हो सकते हैं। ये पॉसिबल फोर पॉसिबिलिटी हैं जो परफॉर्म हो सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना, ठीक है बात। अच्छा, अब एक बात ध्यान रख लो, जब भी आप इक्वेशन को सॉल्व करते हो बच्चे, ध्यान से समझना, जब भी आप इस इक्वेशन को सॉल्व करते हो तो आपके पास x की दो वैल्यू निकल के आती हैं, x की दो वैल्यू निकल के आती हैं, इन दोनों वैल्यू को हम रूट बोलते हैं। तो ये रूट निकल के आते हैं तो भाई इनके भी कुछ ना कुछ साइन होंगे, तो भाई इनके साइन भी पॉसिबिलिटी कितनी होगी, चार होगी। यदि दो है तो हमेशा चार ही होगी, राइट। तो आप मेरे को बताओ, क्या हम इस रिलेशन को थोड़ा डायरेक्ट याद कर लें? ये शॉर्टकट मेथड है बच्चे, ये शॉर्टकट मेथड है, हम इसको डिटेल में नहीं करेंगे ना तो हमारे चुटकियों में आंसर निकल आएगा। तो इस टेबल को हम यूज करना आगे देखेंगे, स्लाइड्स में आपको सारी बातें सिखाऊंगा। चार बार इस टेबल को आप लिख के देखना, ये सारी बातें याद हो जाएंगी। तो सुनो ध्यान से, यदि बच्चे क्वेश्चन में यदि प्लस प्लस साइन है तो जो आंसर में दो रूट निकल रहे हैं, बड़े ध्यान सुनना, जो आंसर में दो रूट निकल रहे हैं बच्चे उनमें हमेशा माइनस लगा देना है। ये कैसे आ रहा है मैं एक इक्वेशन को सॉल्व करके जरूर बता दूंगा आपको, ठीक है। अच्छा, यदि हम बात करें यदि क्वेश्चन में माइनस प्लस है प्यारे बच्चे तो आपको हमेशा दोनों रूट पॉजिटिव मिलना चाहिए और पॉजिटिव मिलेंगे।
राइट, प्लस लगाना है। या मैं बोलूं यदि पहली जो इक्वेशन है उसमें प्लस माइनस का कॉम्बिनेशन है तो आपको माइनस प्लस का आंसर में कॉम्बिनेशन लगाना है। ध्यान सुनना, यदि माइनस माइनस है तो बच्चे क्या लगाओगे, प्लस और माइनस। बस इतनी सी बात इस टेबल के फॉर्मेट में बच्चे दिमाग में याद कर लो, इसके बाहर टेबल में कुछ नहीं जाएगा। बस इतनी सी टेबल याद हो गया तो सारा काम आसान हो गया। और ये साइन कौन से हैं आपके क्वाड्रेटिक के केस में मैं समझा रहा हूं बच्चे, तो आपको क्वाड्रेटिक में समझना, लीनियर के केस में नहीं है बात। मैं आपको फिर से बता दूं, द्विघात समीकरण होगा उसी के लिए हम ये चीज यूज करेंगे, साधारण समीकरण के लिए यूज नहीं करना है, ये बात ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। रेस्ट्रिक्शन बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं और बहुत अच्छे से आप पहले क्वेश्चन को, वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन लगाने का प्रयास करिएगा, उसके बाद मेरे सॉल्यूशन पे आइएगा। देखिएगा, ये लो भाई, सबसे पहला एक क्वेश्चन मेरे सामने लग चुका है, तो प्लीज इस क्वेश्चन को जरा जल्दी से ट्राई करें, वीडियो को पॉज करें और प्लीज इस क्वेश्चन को बनाने का प्रयास जरूर करें, क्योंकि आप प्रयास करेंगे आपका मोटिवेशन बढ़ेगा, राइट। ध्यान से इस क्वेश्चन को बनाइएगा। मैं जब तक इसका टेबल साइड में जल्दी से चिपका देता हूं, क्वेश्चन साइड और आंसर साइड जो मैंने आपको टेबल में वहां बनाए थे मैं यहां लिख देता हूं, जिससे कई सारे बच्चों को ये चीजें समझने में आसानी रहेगी। मैंने बोला था दोनों यदि प्लस के होंगे बच्चे, या फिर हमारे पास माइनस प्लस का कॉम्बिनेशन होगा, या प्लस माइनस होगा, या फिर माइनस माइनस होगा। तो आंसर में क्या लगाना है, तो ये दोनों वैल्यू माइनस की आएंगी, ये दोनों वैल्यू प्लस की होती हैं, और ये माइनस प्लस होता है, और ये आपके पास क्या होता है बच्चे, प्लस माइनस। बस ये टेबल चार बार लिखोगे ऑटोमेटिक याद हो जाएगी। जैसे मुझे याद हो गई ऐसे आपको भी याद हो जाएगी। मैं भी एक ह्यूमन बीइंग हूं, आप भी एक ह्यूमन बीइंग है। चार बार प्रैक्टिस करोगे बच्चे सारी चीज दिमाग में छप जाएगी, राइट। कोई नया बहुत बड़ा ट्रिकी चीज नहीं है यहाँ पे, ठीक है, ध्यान सुनना। अब मैं एक इक्वेशन को बच्चे डिटेल में सॉल्व कर रहा हूं। करते क्या है, आपको उस टेंथ क्लास के इक्वेशन से जोड़ने का कोशिश करता हूं जो आपने प्रीवियस टेंथ में कभी पढ़ा होगा, ठीक है, उससे जुड़ने का प्रयास करना। सुनो, करते क्या है बच्चे, इस नंबर के दो टुकड़े ऐसे करना है जिनको हम ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें तो हमें ये सेवन मिल जाए। दो टुकड़े करना है और उन्हीं दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करें तो हमें बारह मिल जाए, राइट। तो हम कोशिश करते हैं बारह से तोड़ने का प्रयास करते हैं, सात को तोड़ने के बजाय बारह तोड़ते हैं। तो बारह के फैक्टर कितना बनता है भाई, चार तिया बारह होता है, चार प्लस तीन सात होता है। तो मेरी इक्वेशन ऐसे टूट सकती थी, एक्स स्क्वायर प्लस क्या होगा बच्चे, ध्यान सुनना, पहले मैं बेसिक बता रहा हूं उसके बाद नहीं बताने वाला, ध्यान से सुनना। तो आपके पास ये हो जाएगा बच्चे चार एक्स प्लस तीन एक्स, चार और तीन सात हो जाएगा बच्चे, और प्लस में कितना हो गया बारह इज इक्वल टू कितना हो गया जीरो। ये क्वेश्चन बना सकते हैं। अब क्या करते थे हम लोग बचपन में, ये हम इसके करते थे जोड़े बनाते थे। तो यार इन दोनों का जोड़ा बनाया तो x कॉमन आ गया, तो यह x कॉमन आ गया तो ये x प्लस फोर बच गया, और यहां कितना कॉमन हो गया बच्चे, तीन कॉमन हो गया, तो यहां कितना बचेगा फिर से x प्लस फोर, बराबर में कितना आ गया जीरो। अब देखो दोनों जगह x प्लस फोर कॉमन आ गया कि नहीं आ गया। अब इन दोनों को यदि कॉमन ले लें तो बचेगा कितना, x प्लस थ्री तो बचेगा, इज इक्वल टू में कितना आ गया जीरो। फिर से ध्यान सुना, अब इसके बाद क्या करोगे बच्चे, आप क्या करोगे भाई, आपको पता है ये पूरा का पूरा उठा के यदि मैं जीरो के नीचे लगा दूं तो x plus four की वैल्यू मेरे पास जीरो के बराबर आ गई। ऐसे यदि मैं इसको इसके नीचे फंसा दूं तो x plus three की वैल्यू भी जीरो के बराबर आ गई। तो आप मुझे बताओ x की वैल्यू क्या माइनस फोर नहीं आई, और यहां पे मेरे को बताओ x की वैल्यू माइनस थ्री नहीं आ गई। तो आप मुझे बताओ कि जो मैंने आपको बात अभी क्लियर कराई थी कि भैया क्वेश्चन में यदि प्लस प्लस साइन आएंगे तो जो हमारे रूट होंगे वो हमेशा माइनस में आएंगे, यही तो बात मैंने अभी सिखाई थी। अब मैं इसको डिटेल में करूं पेपर में बैठ के या मैं डायरेक्ट याद कर लूं, और मुझे लगता है आपको पेपर में इतना समय नहीं होता तो बच्चे याद तो कर लेना चाहिए, यही सबसे ज्यादा शॉर्टकट मेथड होगा, राइट। तो ये चीजें ध्यान रखो, यदि आप इन चीजों पर कमांड करते हो ना बच्चे तो कोई भी दिक्कत नहीं होती। अब मुझे एक चीज और बता दो, मुझे क्या चीज बता दो कि भाई मैंने क्या किया इस पूरी कहानी में, इस पूरी कहानी में बच्चे जो फैक्टर मैंने यहां पे किए थे, ये जो फैक्टर मैंने यहां किए थे वही तीनों चार यहां पे आए कि नहीं आए? इसके बीच की कहानी से कोई मतलब पड़ा क्या? कुछ नहीं पड़ा। यहां बीच की मतलब कहानी से कोई फर्क नहीं पड़ा मेरे क्वेश्चन में। मेरे को सिर्फ और सिर्फ यदि ये फैक्टर तोड़ना आ गए ना तो यही चीजें मेरी लास्ट में भी आएंगी। बस मैं इतनी उलझन साइन की वजह से कर रहा हूं। तो बच्चे मैंने साइन को आसान करने के लिए तुमको टेबल तो बता दी, तो समझें आप लोग ये सारी बातें। तो आपको बच्चे बेसिक पे नहीं जाना है अब, अब आपका बेसिक तरीका बच्चे कैंसिल, अब आपको शॉर्टकट ध्यान रखना है। क्वेश्चन देखो, आंसर लगाओ, वही तरीका आपका सबसे बेस्ट होगा और मैं उसी तरीके के साथ आपसे साथ जुड़ने वाला हूं अब, राइट। तो ध्यान से सुनना, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज मेरे साथ डिस्कस करेंगे सारे बच्चे, ठीक है। कोई प्रॉब्लम है प्लीज आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। अब इसका मैं शॉर्टकट लगा रहा हूं बच्चे, तो ध्यान सुनना, शॉर्टकट बच्चे क्या होगा, शॉर्टकट समझना। इसको मैं हटा दूं, जिनको बच्चों को स्क्रीनशॉट लेना रहे तो प्लीज बैक जाके अपना स्क्रीनशॉट मार लेना। चलो इसको अब मैं हटाने जा रहा हूं, हटा दिया मैं ये सारा कंडीशन। अब देखो यार बच्चे, हम बस शॉर्टकट पे चलते हैं अब इसके, ठीक है। ये हटा देते हैं, सब सब हटा दो, चलो बस टेबल बने रहने दो, ये हटा दिया, ठीक है, सफाई हो गई, सफाई अभियान हमने सब कर लिया है। चलिए अब देखते हैं, जुड़ते हैं हमारे क्वेश्चनों के साथ और क्वेश्चन हमसे क्या जानना चाहते हैं उसको समझिएगा। सुनो यार बच्चे, आपको क्या करना है, कुछ नहीं ध्यान रखना है, बस इतनी बात ध्यान रखना है। ये लिखा है ए एक्स स्क्वायर, ये लिखा है बच्चे बी एक्स और ये लिखा है सी। हमेशा कांस्टेंट पे ध्यान रखना है बच्चे। 12 है, इससे 12 के दो टुकड़े बना लो, 12 के सिर्फ दो टुकड़े बनाना है और ऐसे टुकड़े बनाना है जिनको प्लस करें या फिर बच्चे माइनस करें, आइदर प्लस और माइनस करने पर ये बीच वाली वैल्यू आ जाए। प्लस सेवन माइनस सेवन नहीं ध्यान रखना बच्चे, सिर्फ और सिर्फ डिजिट ध्यान रखना है, ठीक है।
सुनो, तो आपने बोला सर एक काम करते हैं, चार तिया बारह होता है तो भैया इसको चार और तीन बना दें। अच्छा, कुछ लोग बोल रहे हैं छह दूना बारह भी तो होता है सर, बिल्कुल सही है बच्चे, लेकिन मैंने आपको क्या बात बोली कि बच्चे आपको प्लस या माइनस करने पे हमेशा ये बी वेरिएबल की वैल्यू चाहिए होती है। Is it clear? अच्छा, दूसरी बात ध्यान से सुनना, एक एक बात मैं आपको समझा रहा हूं। दूसरी बात बच्चे क्या ध्यान रखना है, आपको हमेशा बड़ी वैल्यू पहले लिखना है और छोटी वैल्यू बाद में लिखना है। फिर से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं, बड़ी वैल्यू पहले लिखना है, छोटी वैल्यू उसके बाद लिखना है। इतनी बात भी क्लियर है? बस अब सुनो, क्वेश्चन टेबल में जाओ और अपने साइन को जरा चेक कर लो। तो क्वेश्चन टेबल में चलें बच्चे, तो हम देख पा रहे हैं हमारे क्वेश्चन में दोनों जगह प्लस है, तो मैंने साइन टेबल में पढ़ रखा है दोनों जगह बच्चे क्या आएगा, माइनस आएगा। इसका मतलब जो रूट बनाए हैं बच्चे वो माइनस लगा दो, और ये लो भाई एक्स के दोनों रूट आपके सामने नजर आ गए। सेम कंडीशन बच्चे y के साथ कर लो, y के साथ करो, ध्यान समझना यार, इस बार हमारे पास छह है और छह के दो फैक्टर बनाना है, ध्यान सुनना, छह के दो फैक्टर तीन दूना छह होता है, सही है कि नहीं, और तीन प्लस दो कितना होता है, पांच। अब ध्यान रखना माइनस पांच और प्लस पांच के उलझन में मत फंस जाना, मैं बोल रहा हूं सिर्फ और सिर्फ उस वैल्यू को ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा अब मेरे को बताओ, कुछ लोगों के बच्चे में दिमाग में यह भी आ रहा होगा सर पांच और एक भी तो हो सकता है, क्योंकि पांच एकम पांच, सॉरी छह और एक हो सकता है, छह लिखो, छह एकम छह हो सकता है, छह में से एक गया तो पांच। ये सारे बच्चे बिल्कुल सही बोल रहे हैं। तो बच्चे एक काम किया करो, जब ऐसी उलझन आपके सामने आ जाए कि दो दो फैक्टर उस बात को जो मैंने कही है वो उसको बता रहे हो, तो एक छोटी सी बात और चेक कर लेना, ध्यान से सुनना, क्या आप फैक्टर के बीच का डिफरेंस निकाल लेना बच्चे, फैक्टर के बीच का डिफरेंस निकाल लेना, और डिफरेंस यदि मिनिमम आ जाए बच्चे, डिफरेंस यदि मिनिमम हो जाए तो बच्चे उसी को एक्सेप्ट करना, बाकी रिजेक्ट कर देना। फिर से सुनो, आप क्या करना, फैक्टर के बीच में डिफरेंस निकालना, यदि मिनिमम होगा तो एक्सेप्टेबल है, अदरवाइज उसको रिजेक्ट कर देना। तो यहां पे हमारे पास डिफरेंस क्या है, ज्यादा है, तो यार इस नंबर को हम हटा देंगे और हमारे प्रॉपर फैक्टर क्या बन गए, थ्री और टू बन गए। तो यार आपने अब क्वेश्चन को साइन को देखना है यार, माइनस और प्लस, तो आप मुझे बताओ माइनस और प्लस के केस में बच्चे क्या होते हैं, दोनों ही वैल्यू पॉजिटिव होती हैं। अब मुझे बताओ x की वैल्यू हमारे पास माइनस फोर और माइनस थ्री मिली, सही है, y की वैल्यू बचे प्लस थ्री और प्लस टू मिली। अब मुझे बताओ दोनों ही वैल्यू x की, दोनों ही वैल्यू x की नेगेटिव है और दोनों ही वैल्यू y की क्या है, पॉजिटिव है। इसका मतलब सर x छोटा पाया गया किससे, y से। तो जो भी ऑप्शन में ये रिलेशन दिख रहा होगा हम उस पर टिक करके आगे बढ़ जाएंगे।
देखा ये क्वेश्चन इतना आसान है, अभी तो मैंने सारी बातें स्लाइड में इतने बार पेन चला के सिखाई ना कि आपको यहां पे समय लग गया, राइट। आगे शॉर्टकट बताऊंगा ना तो ये क्वेश्चन चुटकी बजाते भी सॉल्व हो जाएगा, राइट। अब मुझे एक चीज बताना, यहां पे क्या मुझे फैक्टर निकालने की जरूरत थी? आप सोच रहे होंगे सर इतनी कहानी क्यों लिखी गई है। बिल्कुल बच्चे, यही स्मार्टनेस दिखाना है पेपर में कि भाई देखना है कौन से क्वेश्चन में फैक्टर की जरूरत पड़ेगी और किस पे नहीं पड़ेगी। जल्दी से स्क्रीनशॉट बनाओ और इसको मैं फिर से दोबारा समझाता हूं। और बच्चे इसमें फैक्टर नहीं निकालने थे, क्यों नहीं निकालने थे उसका कारण भी आपको बताता हूं। तो चुटकी बजाते क्वेश्चन कैसे सॉल्व होते हैं, तो पांच क्वेश्चन का कंबो आएगा बच्चे, और पांच में कम से कम दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसको हम देखते से आंसर लगा देंगे। मतलब तीन क्वेश्चन पे बस पेन चलाने की जरूरत पड़ सकती है या फिर दिमाग में सोचने की ज्यादा जरूरत पड़ सकती है, अदरवाइज जरूरत नहीं पड़ेगी। ध्यान से सुनिएगा, कौन से वो क्वेश्चन होंगे वो भी मैं बताऊंगा, राइट। बस जुड़े रहिए मेरे साथ अंत तक, राइट। एक एक क्वेश्चन का हम पोस्टमार्टम करना स्टार्ट कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। चलिए देखिए, मैं इसको हटाता हूं फटाफट, फिर से मैं इसको रफ करके अपनी स्लाइड को देखो दोबारा आपको समझाता हूं। यहां से हम इसको इरेज कर दें, पूरा क्लीन कर देते हैं। देखो सुनो, मैं आपसे बोल रहा था बच्चे, यदि साइन पहले देखें हम, यदि साइन देखें तो यार एक्स के क्या साइन थे, तो यार दोनों वैल्यू प्लस की हैं, इसका मतलब इसके दोनों साइन माइनस के आए होंगे। यदि हम यहाँ पे चलें y के साथ बचे तो यहाँ पे यार माइनस प्लस है, इसका मतलब दोनों साइन प्लस प्लस के आए होंगे। अब मुझे बताओ यहाँ वैल्यू रखने से क्या कोई फर्क पड़ता है? यहाँ वैल्यू रखने से कोई फर्क पड़ता है? पॉजिटिव नेगेटिव में तो आप खुद समझ जाते हो सर, इस तरफ वाली वैल्यू बड़ी छोटी हो गई, इस तरफ वाली वैल्यू बड़ी हो गई, क्वेश्चन खत्म हो गया। विद इन अ सेकंड का क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं था इस क्वेश्चन में। समझ पाए सारे बच्चे? चलिए अगला क्वेश्चन जरा ट्राई करिएगा प्लीज, उसको बहुत ध्यान से बनाना, चुटकी वाला क्वेश्चन आने वाला है, ध्यान से देखिएगा। अब टाइम नहीं लेने वाला मैं, बहुत ध्यान से बनाइएगा। चलिए बताइए जरा इसका आंसर क्या बनने वाला है। फटाफट अपने आंसर्स लगा लीजिए अपनी स्लाइड में, अपनी कॉपी में, पेन पेपर जो आप लेके बैठे हैं, पेन पेपर लेके बैठिएगा, यदि नहीं लिया तो प्लीज उठा लीजिए। क्वेश्चंस आपको ट्राई करना है, सॉल्यूशन मेरे देखना है, ट्राई लेकिन आपको करना है एक बार, ठीक है। सुनो, अब मैंने देखा यार यहां पे है माइनस, यहां पे है माइनस, यहां पे प्लस, यहां पे माइनस। बच्चे अभी टेबल याद नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, बार बार आप अपनी टेबल को देखते रहो। दस क्वेश्चन भी लगाओगे ना उस टेबल के हेल्प से तो ऑटोमेटिक टेबल दिमाग में आ जाएगी, ठीक है। ध्यान सुनना, मेरे पास x और y के फैक्टर निकालना है, ये x और y के फैक्टर निकालना है, तो सबसे पहले बच्चे मैंने साइन लगाना स्टार्ट किया है। तो मुझे मुझे मालूम पड़ा कि यार यहाँ माइनस है, यहाँ भी माइनस है, तो मेरे अकॉर्डिंग क्या बात बनती थी इसके, मेरे अकॉर्डिंग जो बात बनती थी वो बनती थी भाई प्लस और माइनस लगाए जाते हैं। तो सबसे पहले मैंने साइन लगाए। अब यहाँ पे बच्चे क्या है, प्लस और माइनस है, और प्लस और माइनस में क्या बताया बच्चे, तो यहां मैंने बताया ये माइनस होता है और बच्चे ये प्लस हो जाता है।
यही बात है। अब थोड़ा कंपैरिजन देखना, क्या हम प्लस वैल्यू वाले माइनस से कंपेयर करेंगे तो मालूम पड़ जाएगा एक्स बड़ा है, लेकिन प्लस को प्लस से कंपेयर करेंगे तब तो वैल्यू चाहिए पड़ेगी। इसका मतलब अब मुझे वैल्यू निकालना चाहिए। तो आपको यही सावधानियां रखना है कि कौन सी चीज करना है कौन सी नहीं करना है, ठीक है, ध्यान सुनना। अब मेरे पास x का वैल्यू क्या है प्यारे बच्चे, 16। यहां पे क्या है बच्चे, यहां भी 16 है, दोनों जगह सेम आ गया। अब बीच में कितना चाहिए बच्चे, 6। तो बताओ 16 को तोड़ो तो 8 दूना 16 होता है कि नहीं, तो यार 8 यहां लिख दें और 2 यहां लिख दें तो 8 दूना 16 हो गया कि नहीं। सेम कंडीशन तुम 8 दूना 16 यहां लिख लो, 8 और 2 ही क्यों ले रहे हैं बच्चे, 4 चौक 16 भी तो होता है, क्यों ले रहा हूं बच्चे, मैंने आपसे बोला बीच वाली वैल्यू चाहिए। भाई 8 से यदि हम 2 घटा दें बच्चे तो आपके पास मिलता है सर 6। साइन को ध्यान मत रखना, मैं बार बार बोल रहा हूं आपको, साइन नहीं चाहिए, माइनस सिक्स नहीं चाहिए, मैं आपसे बोल रहा हूं सिर्फ डिजिट ध्यान रखो। बीच में क्या चाहिए, 6 चाहिए, चाहे वो जोड़ने से आ जाए चाहे वो घटाने से आ जाए, किसी एक बात को सेटिस्फाई कर दे, बस यही चाहिए हमको, ठीक है। तो आप मुझे अब बता सकते हैं आंसर क्या है, सुनो बड़े ध्यान से। एक्स और वाई का मैं थोड़ा सा डिटेल में कॉन्फ़िगरेशन करता हूं। यहां पे एक्स की वैल्यू आई है एक माइनस आठ, इसको मैं कंपेयर सॉरी प्लस आठ को कंपेयर करते हैं एक बार माइनस आठ से, और एक बार हम कंपेयर करते हैं किससे भैया, 2 से। अब फिर उठाते हैं माइनस टू को, इसको कंपेयर करते हैं माइनस आठ से, और माइनस टू को हम कंपेयर करते हैं बच्चे किससे, प्लस दो से। अब तुम सारे बच्चों को कंपैरिजन करना आता है कि नहीं आता है, सबको आता है। देखो यार, इन दोनों की बात करें तो बच्चे ये बड़ा, इन दोनों की बात करें तो बच्चे कौन बड़ा, फिर से ये बड़ा। इन दोनों की बात करें तो बच्चों बताओ, माइनस में वैल्यू यदि छोटी होगी तो वो बड़ी वैल्यू कहलाती है, इसका मतलब ये बड़ा हो गया। अब बताओ ये माइनस ये प्लस हो गया कि नहीं, अब ये माइनस और ये प्लस हो गया बच्चे, तो यहां पे जो बात है ना वो पलट गई, ऐसा साइन आ गया। अब ध्यान रख लो, जब बढ़ते हुए साइन के साथ एक छोटा साइन आ जाए या अपोजिट साइन आ जाए बच्चे, तो इस केस में हमेशा can not be determine option लगाया जाता है। जैसे मैंने अपनी स्लाइड में ऑप्शन नंबर 5 रखा है can not be determine, और इसके साथ इक्वल टू साइन भी आता है। या तो हम इक्वल टू देख लें या तो can not be determine देख लें, ये दोनों आंसर एक साथ ही मिलेंगे, राइट। तो आप ध्यान रखिएगा इसका राइट आंसर क्या बना होगा, सी एंड डी। समझ गए सारे बच्चे? देखो इतना क्वेश्चन आसान है ये, नहीं समझ आया दोबारा वीडियो को रिमाइंड करिए और फिर से जुड़ने का प्रयास करिए, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। सेशन में मजा आ रहा है, प्लीज लाइक जरूर करिए। सारे बच्चे देख रहे हैं लेकिन लाइक नहीं कर रहे तो ये गलत बात है। लाइक जरूर करिए और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। आप जितना इस वीडियो को शेयर करेंगे, आप सारे बच्चों के बीच में एक एजुकेशन का बहुत बड़ा माध्यम ट्रांसफर कर रहे हैं, और एजुकेशन से एजुकेशन को फैलाना सबसे अच्छी बात है, सबसे अच्छी बात वही है सर, राइट। सबसे अच्छा जो दान है वो है सर शिक्षा का दान, वो भी क्या सटीक शिक्षा, राइट। ऐसा नहीं कि कुछ भी, जो सटीक है जो आपके नॉलेज को बढ़ा सकती है, ठीक है। तो ध्यान रखिए और क्वेश्चन बनाते रहिए। सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज शेयर जरूर करिए, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन सामने लगा देते हैं बच्चे, और जल्दी से इसका आंसर मुझे बहुत अच्छे से चाहिए, और दोनों बहुत ही आसान इक्वेशन है, कोई डिफिकल्टी नहीं होगी। जल्दी से बनाइए, प्लीज ट्राई करिए, क्या इसका राइट आंसर बन सकता है। चलिए देखिएगा, इसका राइट आंसर हम जान लेते हैं और क्या इसका राइट आंसर बन सकता है। कुछ बच्चों का आंसर आ भी गया है मेरे को लगता है ऐसा। देखिएगा बच्चे, हमको पकड़ना सिर्फ ये 28, ठीक है, ध्यान समझना। यहां पे हम पकड़ेंगे बच्चे 10, बस ये दो बातें पकड़ना है, ये लिखना नहीं पड़ेगी बच्चे, अभी तो मैं समझा रहा हूं इस वजह से लिख रहा हूं, आपका बस दिमाग चलेगा। अब मुझे 28 को तोड़ना है बच्चे और ऐसे दो टुकड़े बनाना है जिससे 11 बन जाए। कोई दिक्कत नहीं बच्चे, सुनो मेरी बात ध्यान से सुनना आप। अब मेरे को एक बात बहुत ध्यान सुनना, यदि 28 को डायरेक्ट समझ नहीं आ रहा हो तो बच्चे इसके फैक्टर बनाया करो, इसके फैक्टर बनाया करो। तो मेरे को बताओ 7 चौक 28 होता है, तो 7 इंटू दो इंटू दो, चार को भी तोड़ दिया, चार को दो दो कर दिया। अब तीन पेयर बन गए, तीन फैक्टर बन गए, हमें बनाना कितने बच्चे, दो। तो यार मुझे 11 बनाने के हिसाब से क्या करूं, तो यार ये दो गुना दो लिखा है, इसको चार बना दे, तो सात और चार कितना होता है बच्चे, ग्यारह, लो बन गए फैक्टर, बात यहीं खत्म हो गई। अब बताओ बच्चे, यदि प्लस प्लस होता तो, तो मैंने आपको बोला था बच्चे माइनस लगाते हमेशा, माइनस लग गया। ऐसे तुम यहां चलो बच्चे, सात चाहिए तो पांच दूना दस होता है कि नहीं, तो यार पांच यहां लिख दें और दो यहां लिख दें, तो यार ये पांच और दो सात हो गया कि नहीं। अब बताओ जरा मुझे प्लस प्लस से तो बच्चे क्या कर दूं मैं यहाँ पे, ये माइनस कर दूं, ये माइनस कर दूं मैं, राइट। अब मुझे बताओ ये वैल्यू माइनस की, अब मैं लिख रहा हूं सिस्टमेटिक, ध्यान से सुनना, मैं जो आपको समझाना चाहता हूं बच्चे उसको ध्यान सुनना। ये माइनस की वैल्यू है, ये भी माइनस की वैल्यू है बच्चे, राइट। अब मैं इन दोनों को कंपेयर करूं तो मुझे बताओ एक्स की वैल्यू, अब ये एक्स की तरफ वाला है और ये वाई की तरफ वाला है, ध्यान सुनना। तो भैया माइनस वाली वैल्यू जो है बड़ी है, राइट, तो वो छोटी कहलाएगी, और ये वैल्यू माइनस की है, इस मतलब ये वाला डायरेक्शन आएगा, ठीक है। अब ऐसे इसको मैंने फर्दर इससे कंपेयर किया तो बच्चे फिर से हमारे पास इस तरफ वाला नंबर क्या हो गया, बड़ा हो गया। अब बच्चे मैंने चार को पकड़ा, अब चार को पांच से पकड़ा तो बच्चे बताओ ये साइन अब इस तरफ घूम गया कि नहीं। अब बस इसके आगे मत जाओ, जैसे तुमको दो अपोजिट साइन दिख जाए बच्चे, आंसर अपना सी एन डी लगा के आगे बढ़ जाओ। हमेशा दो क्रॉस रिलेशन के साइन आ जाएं बच्चों तो आपको हमेशा सी एन डी लगाना है, बस इतनी सी बात ध्यान रख लो, ठीक है। कोई दिक्कत कोई समस्या प्लीज चैट में जरूर बताइए। बहुत सारे बच्चे प्रॉपर तरीके से वीडियो का यूटिलाइजेशन कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम आ रही तो वो चैट में अपने चैट भी डाल रहे हैं। ये बहुत अच्छी स्कीम के साथ आप पढ़ रहे हो, ये बहुत अच्छी बात है स्टूडेंट्स, राइट। बहुत ध्यान से पढ़ते रहिए और जुड़े रहिए अंत तक। बिल्कुल अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है बच्चे, इस बार हमारे पास ये टाइप टू है, ऐसा समझ लें। अभी पहले हमने जो पढ़ा है वो टाइप वन है, इसको हम टाइप टू नाम देते हैं। क्यों देते हैं? क्योंकि हमारे पास यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के पास एक कोफिशिएंट आ गया जिसे हम गुणांक बोलते हैं बच्चे, गुणांक आ गया। इस केस में कैसे क्वेश्चन को बनाते हैं, इस केस में क्वेश्चन कैसे बनता है, इसको जानने का प्रयास करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप है ये, दो टाइप सबसे ज्यादा आपके पूछे जाते हैं किसी भी एग्जामिनेशन में, तो ध्यान से इन टाइप पे बने रहिए और जुड़े रहिए अंत तक, ठीक है। ध्यान से सुनिए। अब क्या है इस केस में हमें क्या करना है प्यारे बच्चे, पहले नंबर को आपस में गुना करना है। तो यार 12 को 3 से मल्टीप्लाई मत करो, बस गुणा करना है तो गुणा करके लिख दो। तो मैं बच्चे ऐसे लिखता हूं, ये 3 है इंटू बारह, बारह को तोड़ रहा हूं बच्चे, चार इंटू तीन कर रहा हूं, चार तीन बारह होता है, मैंने ऐसे लिख लिया। कोई दिक्कत किसी भी बच्चे को कतई नहीं होना चाहिए। चलो सुनो अब, अब मेरे को बताओ ये नंबर को हमें बच्चे इसको देखना जरा ध्यान से सुनना। अब मुझे दो नंबर बच्चे ऐसे यहां पे चाहिए जो कि तेरह बना दे, तेरह बना दे। तो आप मुझे को बताओ चार का तीन से गुणा करें बारह, एक जगह बारह लिख लें, दूसरी जगह तीन लिख लें, क्या तेरह बना पाएंगे? ये नहीं बना पाएंगे। तो आपको एक काम और करना होगा, इस दो को दो गुना कर दो भाई। चार को ऐसे लिख सकते कि नहीं, ऐसे लिख सकते कि नहीं लिख सकते, आप सारे बच्चे बहुत अच्छे से जानते हो, राइट। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखना। तो भैया तेरह बनाना है, तो अब क्या तेरह बन पाएगा? तो ध्यान सुनना, तो यह तीन दूना छह हो जाएगा, यहाँ पे छह लिख लें, और यहाँ पे तीन दूना छह हो जाएगा तो यहाँ पे भी छह लिख लें। यही तो बात बन रही है कि नहीं? अच्छा, क्या अब बात बनी क्या? अभी भी नहीं बनी, अभी भी बात नहीं बनी आपकी। अब बताओ क्या करें, अब बताओ क्या करें, गाड़ी तो उलझ गई। यहां तो गाड़ी कहीं ना कहीं क्या लग रही है, उलझी हुई सी लग रही है। जरा ध्यान से मुझे बताओ, सारे बच्चों को आंसर देना है इस क्वेश्चन का, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज। क्या मेरी ये बात समझ पाए? सुनो फिर से, इस तीन को बच्चे बारह से गुना करना है, तीन को किससे गुना करना है? बारह से गुना करना है। तो यार बारह का तीन गुना कितना होता है? छत्तीस। ऐसे भी समझ सकते हो। तो मैंने क्या कर दिया, तीन यहां लिख दिया, चार तिया बारह होता है, इसको तोड़ के लिख लिया। अब बच्चे नौ यहां पर है और यहां पे तीन है। अब सुनो यार, अब हमने देखो क्या चेक किया था, इसको इससे गुना करके चेक किया था, ये भी बात नहीं बनी। इसको मैंने फर्दर तोड़ लिया, फिर भी बात नहीं बनी। लेकिन एक बात बन गई, जब तीन को तीन से गुना करें बच्चे तो नौ यहां लिख लें तो बच गया कितना, चार। मेरी स्ट्रेटेजी समझना, मैं आपको उलझाना इस वजह से चाहता था कि आपको सामने क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है आपको भी तो पता पड़े, क्योंकि ये सारी बातें हमारे पेपर से जुड़ी हैं बच्चे। जब बड़े नंबर आते हैं ना तो आपको यही मेथड लगाना पड़ता है जो मैं आपको सिखा रहा हूं, इससे आसान तरीका कोई नहीं है पेपर में। तो आपको क्या करना है, फैक्टर को तोड़ना है, पॉसिबिलिटी चेक करना है। ये चेक करने की आदत और हैबिट बन जाएगी ना तो ये चीजें आसान हो जाएंगी, ठीक है। सुनो यार, अब फैक्टर बना लिया आप सारे बच्चों ने। अब क्या करो प्यारे बच्चे, इन नंबरों को बच्चे अब अगली स्टेप ध्यान रख लो, जो कोफिशिएंट होगा उस नंबर से इसको डिवाइड कर देना बच्चे।
फिर से ध्यान रखो, मैं क्या बोल रहा हूं, जो भी आपके पास बच्चे कोफिशिएंट होगा उस नंबर से इसको डिवाइड करना नहीं भूलना है, ठीक है। तो आप सुनो, आगे बढ़ो। अब क्या करो भैया, यहां पे देखो यार दोनों प्लस है तो साइन भी तो लगाना पड़ेंगे। अब दोनों प्लस के केस में हमको पता है सर माइनस साइन लगता है और कुछ नहीं लगता, तो इसको थोड़ा नॉर्मलाइज कर लो बच्चे। इसको चलो अभी छोड़ो, अभी बाद में देखेंगे, बाद में देखेंगे, ठीक है। सुनो, वैसे तो इतना डिटेल में नहीं जाना था इस क्वेश्चन को भी लेके। आप सुनो, इसको इससे गुणा करेंगे कि नहीं, तो इसको गुणा मत करो, ऐसे लिखो भाई चार है, वैसे दो गुना दो लिख सकते हैं, चार इंटू चौदह तो सात दूना चौदह होता है कि नहीं, राइट। अब देखो यार, यदि हम इसको इससे मिला लें बच्चे, यदि हम इसको इससे मिला लें तो चार दूना आठ हो गया और यहाँ सात लिख लें, आठ सात क्योंकि पंद्रह होता है, वो पंद्रह ही चाहिए मुझे। अब मुझे बताओ यहाँ पे चार है तो बच्चे इसको डिवाइड बाय फोर लगा दें, इसको डिवाइड बाय फोर लगा दें। अब मैंने आपसे बोला था क्या साइन और चेक कर लो, तो यार माइनस प्लस है तो क्या लगाएंगे बच्चे, माइनस प्लस है तो क्या लगाएंगे, दोनों ही प्लस लगाएंगे। अब मेरे को बताओ ये दोनों नेगेटिव ये दोनों पॉजिटिव, तो मुझे मालूम पड़ गया इस तरफ वाली वैल्यू छोटी पड़ जाएगी, इस तरफ वैल्यू बड़ी हो जाएगी, और इसका मतलब इसका मेरा right answer x less than y इसका राइट आंसर बनना चाहिए। देखा, इस क्वेश्चन को वैसे तो डिटेल में बनाने की जरूरत नहीं पड़ती मेरे को लगता है ऐसा, राइट, लेकिन मैंने इस वजह से बताया क्योंकि ये टाइप नया था, ये टाइप नया था, सॉल्व कैसे करना इस वजह से मैंने इस चीज को तुमको डिटेल में करके दिखाया, ठीक है। ध्यान से अब अगला क्वेश्चन बनाने का प्रयास करना, मैंने टाइप आपको समझा दिया, कोई भी दिक्कत आई है प्लीज वीडियो को फिर से रिवाइंड करिए और बनाने का प्रयास करिए, ठीक है, ध्यान सुनिएगा। लीजिए अगला क्वेश्चन सामने है, प्लीज ट्राई करिए। तो देखिए आपके सामने फिर से ये क्वेश्चन आ गया है, इसमें भी वही करना है बच्चे जो अभी मैंने आपको सिखाया, क्या मल्टीप्लीकेशन। तो यार चार को पांच से गुना कर लो, राइट, तो चार को नहीं करता मैं, चार को दो गुना दो लिख देता हूं, ये चार है, इसका पांच गुना करना है बच्चा पांच कर दिया। अब मुझे बनाना बच्चे बारह, तो यार इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन दस यहां लगा लो और दो यहां लगा दो, डिवाइड बाय किससे करना पड़ेगा इस बार, चार से करना पड़ेगा, तो बच्चे यहां भी चार, ये चार कहां से आया, ये कोफिशिएंट से आया, बस ध्यान रखो, राइट, ये कोफिशिएंट से आया, ठीक है। अब उसके बाद क्या करें भैया, ये दोनों वैल्यू प्लस की हो गई, प्लस की हो गई तो बच्चे इन दोनों को अपन माइनस कर देंगे, ये साइन टेबल से वैल्यू माइनस आई। मैं फिर से आपको याद दिला दूं, अभी जो साइन टेबल आपको पढ़ाई बच्चे, क्वेश्चन साइड में यदि प्लस प्लस होता है तो आंसर साइड में दोनों वैल्यू माइनस की जाती है, ये बात ध्यान रखिए, ठीक है। चलो बच्चे ये कंप्लीट हो गई इतनी बात, यहां समझ लो। अभी आगे देखेंगे यदि कैलकुलेशन की जरूरत पड़ेगी तो कैलकुलेशन करेंगे, अदरवाइज इसको छोड़ के चलो। अब देखो यार इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो यार छह, तीन दूना छह होता है कि नहीं, ध्यान सुनना, मैं तोड़ के लिख रहा हूं छह को। अब बारह को लिख सकते हैं चार इंटू तीन बारह होता है कि नहीं। अब मुझे बनाना क्या है बच्चे, सत्ताईस बनाना है, सत्ताईस बनाना है तो ट्वेंटी सेवन कैसे बन सकता है, तो ध्यान सुनना। देखो पहले मैं इसको इससे मिलाता हूं तो ये हो गया छह और छह तिया अठारह। क्या अठारह में चार जोड़ने से काम बनता है? अभी नहीं बनता बच्चे। अच्छा इसको जोड़ लो, ये हो जाएगा छह, छह चार चौबीस, छह चौक चौबीस, चौबीस और तीन कितना हो गया बच्चे? सताईस हो गया। ये बात बन गई। मतलब मैं यदि इन तीनों को जोड़ दूं, मतलब मल्टीप्लाई कर दूं, तो यार ये वैल्यू छह चौक चौबीस हो गई कि नहीं बात, और यहां पे कितना हो गया? तीन हो गया। बात तो सही है। तो यार चौबीस और तीन सत्ताईस होता कि नहीं? अब बच्चे डिवाइड किससे लगाना है? छह से, तो मैंने इसको छह से लगा दिया। अब मुझे बताओ दोनों वैल्यू प्लस की हैं तो भैया ये दोनों वैल्यू क्या आ गई, माइनस की आ गई कि नहीं आ गई? तो आपने इतने आसानी से ये चीजों को समझना है भाई, ये चीजें इतनी ही आसान है जितना आप देख रहे हैं। ये कोई मैजिक नहीं चल रहा, मैं आपको बार बार बता दूं सर, राइट, ये मैजिक नहीं चल रहा है, बहुत आसान है बच्चे, आपको बस समझने की कोशिश करना है और आपने यदि समझना स्टार्ट कर दिया तो आपका सिलेक्शन बहुत समझदारी के साथ होने वाला है। ठीक है, ध्यान सुनिएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं और छोटी सी कहानी को जानते हैं। अब देखो यार पेज थोड़ा सा क्या फंस गया, थोड़े से ये वैल्यू आपके एज it is आ रहे हैं, चलो उसको काट पीट लेते हैं अपन लोग। ठीक है, तो भैया इस नंबर को काट दें भाई, तो 10 का आधा होता है बच्चे 5, और 5 का आधा कर लेंगे, चार बार काटना है तो यार ढाई बनेगा, तो ये होगा 2.5। ऐसे बच्चे इसको करें तो ये वन बाई टू बनेगा, मतलब माइनस का 0.5 हो गया। ठीक है, अच्छा यहाँ चलो, तो भाई छह चौक चौबीस हो गया बच्चे, तो ये माइनस चार हो गया, माइनस यहाँ पे बच्चे 0.5 हो गया। अब कंपेयर करना मेरे को लगता है सारे बच्चों को आता है, तो सुन लो, लिख दूं क्या? देखो यार माइनस का वन बाई टू, यहां पे आ गया बच्चे माइनस का फोर, तो अब मुझे बताओ छोटी वैल्यू बड़ी कहलाती, तो अभी साइन मेरा इस तरफ का आएगा, ये बड़ा साइन है। अब इसको इससे कंपेयर करेंगे प्यारे बच्चे तो क्या आएगा, तो आप बताओ माइनस का वन टू पॉइंट फाइव और यहाँ प्लस का two point zero point five है माइनस का, तो आप मुझे बताओ ये वाली वैल्यू बड़ी होगी कि नहीं। अब मैंने आपसे अभी बोला बच्चे दो अपोजिट साइन यदि साथ में आ जाएं तो भाई आगे चेक ना करके हम यहीं से डिसाइड कर लें कि हमारा जो आंसर है वो क्या बनने वाला है, सी एन डी बनने वाला है। समझे कि नहीं सारे बच्चे? इतने आसान आसान क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं ना कि आपके चुटकी बजाते ये क्वेश्चन सारे होने लग रहे हैं। तो यही आपको ध्यान रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस किया जा रहा है, इतना आसान कहीं आपको नहीं मिलेगा। इतनी बढ़िया मैजिक ट्रिक्स आपको सिखाई जा रही हैं, आप भी समझ लीजिए, राइट। देखिएगा अगला क्वेश्चन सामने है बच्चे, जरा इसका आंसर बताइएगा। एक लेबल बढ़ चुका है और एक अच्छा क्वेश्चन मैंने सामने लगाया है, राइट। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक कंपटीशन का एक अच्छा लेवल का क्वेश्चन माना जाता है इसको, ध्यान से बनाइएगा, बहुत आसान क्वेश्चन है। यस, कोई आंसर किसी भी बच्चे का? देखिए अभी बच्चे बता सामने फेस पेज क्या फंस रहा है, ये रूट कहां से आ गए, ये रूट कैसे सॉल्व हो गए, और ये रूट वाले क्वेश्चन ही सबसे आसान क्वेश्चन माने जाते हैं मेरी नजरों में।
और आपकी नजरों में ये क्वेश्चन अब आसान बनने वाले हैं। अब मुझे बताना, थोड़ा कॉन्सेप्ट समझना पहले। मैं आपसे बोलूं, यहां बच्चे फिर से तुम 24 को ही उठाओगे, चलो पहले y को डिस्कस कर लें। बच्चे यहां भी 24 उठाओगे, क्वाड्रेटिक है, क्वाड्रेटिक में वही काम करूं। अब यहां से बच्चे दो फैक्टर ऐसे चाहिए, यहां पे दो फैक्टर ऐसे चाहिए मुझे जिनको या तो प्लस करें बच्चे या तो माइनस करें तो क्या मिले, रूट टू मिले। तो यार रूट टू कैसे आ सकता है? रूट टू तभी आ सकता है जब दोनों ही, ध्यान सुनना, जब दोनों ही रूट के पास क्या हो बच्चे, रूट टू होगा, तभी तो प्लस करेंगे तो root two root two plus हो गए, वन टू थ्री फोर ऐसा कुछ बनाएगा या कोई वैल्यू प्लस करेगा, अदरवाइज तो नहीं आ सकता। तो मैंने क्या ध्यान रखा बच्चे कि दोनों के पास जब रूट टू होगा तभी यहां पे बीच में रूट टू ला सकता हूं। अब मुझे ये बताओ, ये 24 में से ही रूट टू तुमने बांट दिया, तो आप मुझे बताओ रूट टू का रूट टू से गुणा करते हो, रूट टू का रूट टू से गुणा करते हो तो क्या दो मिलता है? इसका मतलब इसमें से तुमने दो निकाला और ये बांट दिया रूट टू रूट टू के माध्यम से, राइट। अब मुझे बताओ यदि मैंने इस फॉर्मेट से इस फॉर्मेट से यदि दो बांट दिया तो बचा कितना? तो यार बारह दूना चौबीस हो गया, मतलब अभी भी मेरे पास बारह बचा है। मतलब मैंने अभी सिर्फ चौबीस में से दो गुना बांट दिया, अभी बारह गुना बचा है। तो यार बारह गुना भी बांटना है, तो बारह गुना तुम ऐसे बांटो कि यहां पे मान लो एक आ जाए, क्योंकि कुछ नहीं है तो एक है, तो एक हो जाए तो बच्चे इस नंबर को चार या बारह कर सकते हैं। तो क्यों ना हम चार यहां लगा दें और तीन यहां लगा दें, तो लो भैया बंटवारा आसान हो गया। अब मुझे बताओ फोर रूट टू से तुम थ्री रूट टू माइनस करोगे तो क्या रूट टू बचेगा कि नहीं बचेगा? माइनस प्लस की झंझट नहीं लेना है। फिर से सुनो, ध्यान से सुनना, मैथ्स के साथ दोबारा जा रहा हूं। मेरे पास बच्चे 45 नंबर है, मुझे इस नंबर को दो भाग में ऐसे तोड़ना है कि यहां पे वैल्यू यहां पे वैल्यू या तो प्लस करें माइनस करें तो क्या मिले बच्चे, एट रूट थ्री मिले। तो मैंने पहले तो रूट थ्री देखा, तो मैंने सोच लिया कि इस बंदे के पास भी रूट थ्री होना चाहिए और इस बंदे के पास भी रूट थ्री होना चाहिए, तभी ये जुड़ सकते हैं या घट सकते हैं, अदरवाइज कुछ नहीं कर सकते। ठीक है बात। अब मुझे बताओ यदि हम इसके आगे और क्या लगा दें, इसके आगे और क्या लगा दें जिससे हमारी बात थोड़ी आसान हो जाए। तो सुनो यार, अब मुझे बताओ इसमें से हमने तीन गुना रूट तीन रूट तीन कितना होता है बच्चे, तीन होता है, मतलब तीन निकाल लिया तो बचा कितना, पंद्रह या पैंतालीस होता है, मतलब पंद्रह बच गया। अब पंद्रह के ऐसे दो टुकड़े कर लो जिसको प्लस माइनस करने पे आठ ले आओ, तो पांच तिया पंद्रह होता है, तो पांच यहां लगा लें और तीन यहां लगा लें और दोनों का एडिशन बचे आठ रूट तीन ही तो होता है।
यही तो कहानी है और क्या है। तो आप मुझे बताओ, अब यहां पे हमने फैक्टर का बंटवारा कर लिया, फैक्टर बनाना सीख लिए कि नहीं सीख लिए? बस इतना ही तो हमें पहले सीख लेना अच्छे से। अब सुनो आगे की बात, अब तो कुछ बचा ही नहीं क्वेश्चन में। यहां माइनस है बच्चे, यहां प्लस है, तो क्या आएंगे दोनों वैल्यू? पॉजिटिव पॉजिटिव आएंगे। यहां बच्चे माइनस है, यहां भी माइनस है, तो क्या आएंगी? एक पॉजिटिव एक नेगेटिव आएगी। अब मेरे सारे बच्चे बहुत अच्छे से जानते हैं रूट थ्री की value one point seven three two one ऐसा कुछ होती है अप्रोक्सीमेट। यदि रूट टू की वैल्यू बताएं भाई तो ये कितनी होती है? वन पॉइंट फोर वन फोर ऐसे कुछ होती है। बात बताओ, अब मुझे बताओ ये दोनों वैल्यू अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेट की बात कर रहा हूं, ये दोनों वैल्यू अप्रोक्सीमेटली रूट टू हो गया या रूट थ्री हो गया, या अप्रोक्सीमेटली सेम है कि नहीं, डेढ़ गुना के आसपास है कि नहीं, वन पॉइंट फाइव के आसपास यदि मैं इसको कंसिडर कर लूं तो, यदि मैं इन वैल्यू को यदि कंसिडर ना भी करूं at the time of comparison तो भी क्वेश्चन पे फर्क नहीं पड़ता। ध्यान सुनना, मैं बोल रहा हूं रूट टू और रूट थ्री का जब कंपैरिजन करना हो बच्चे तो ये ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं, एग्जैक्ट सिमिलर नहीं होते लेकिन ऑलमोस्ट सिमिलर माने जाते हैं। तो हमारे ये मल्टीप्लीकेशन को और उतना ही मल्टीप्लाई करते हैं जितना कि रूट टू करेगा और रूट थ्री करेगा, ठीक है। तो ऐसे केस में आप इनको कंसिडर ना भी करें तो भी काम बन जाएगा। तो अब देखो मैं पांच को चार से कंपेयर कर रहा हूं, ध्यान सुनना, पांच को चार से कंपेयर कर रहा हूं तो भैया इस तरफ वाला पोर्शन बड़ा हो गया। फिर पांच को माइनस तीन से कंपेयर किया तो फिर से इस तरफ वाला पोर्शन बड़ा हो गया। फिर तीन को चार से कंपेयर किया तो यार इस तरफ वाला पोर्शन कंपेयर हो गया। इसका मतलब मेरा अपोजिट डायरेक्शन का साइन और यह आंसर सी एंड डी बनाएगा। That will be the right answer. देखो बहुत सारी बातें हैं जिन्हें समझने का प्रयास आपको करना पड़ेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसे आपको समझने का प्रयास करना पड़ेगा, बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें हैं जिनको आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। ध्यान से जुड़े रहिए, वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस लेके आया हूं, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के साथ आपके साथ जुड़ रहा हूं, एक लेवल को मेंटेन करके चल रहा हूं, आपको बहुत अच्छे से बने रहना मेरे साथ। चलिएगा बढ़ते हैं और आगे जान लेते हैं क्या चीजें इसके अंदर छुपी हुई है, ठीक है, ध्यान सुनिएगा। चलिए एक क्वेश्चन सामने लगा दिया गया है, प्लीज इस क्वेश्चन को प्लीज ट्राई करने का प्रयास करें। एक अच्छा क्वेश्चन आपके सामने है और बहुत आसान भी है, प्लीज ट्राई करिए। देखते हैं कौन इसका आंसर सबसे पहले निकालता है। बहुत आसान है मेरे हिसाब से तो बहुत आसान है बच्चे, जैसे मैं देखता हूं एटलीस्ट आप उस नजरिए को लाना चाहते हैं तो प्लीज आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट करें। Practice makes man perfect, right. बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करिए। चलिए देखते हैं, आसान बनाते हैं इस क्वेश्चन को भी, बहुत अच्छे से आप ट्राई कर रहे हैं। वीडियो को बिल्कुल रेज्यूम कर लीजिए, राइट, देखिएगा।
चौबीस, कुछ नहीं दिखा मुझे, सिर्फ चौबीस दिखा, मैंने उठाया चौबीस को। मुझे क्या करना बच्चे, दो नंबर तोड़ना है। रूट का केस है तो मैंने आपको बोला सबसे पहले बच्चे रूट लगा दो कि भैया दोनों के पास रूट टू होगा तभी बात बनेगी। तो मैंने देखा यार इस नंबर से मैंने रूट टू का बंटवारा करना है तो भैया दो का बंटवारा root two root two format में ही होगा। तो यार बच कितना गया बच्चे, चौबीस बच गया, ये तो बची बात। अब ये बन गई बात, तो अब सुनो यार, अब इसके बाद क्या बचेगा, तो सुनो, अब मेरे को बस सिर्फ इस बात का बंटवारा करना है, सिर्फ इस बात का बंटवारा करना है कि 24 का क्या होगा। तो 24 का बच्चे ऐसा बंटवारा करो कि सात बन जाए, राइट। तो छह चौक चौबीस होता है, लेकिन छह चार दस होता है, ये बात नहीं बनती। अब बताओ आठ तिया चौबीस होता है, वो बात भी नहीं बनती। तो भैया हमें सात चाहिए, क्या चाहिए बच्चे, सात चाहिए। सुनो अब मैं ध्यान सुन रहा हूं, बड़े ध्यान सुनना। देखो जिनको नंबर स्ट्राइक कर गया होगा वो तो सारे बच्चे लगा देंगे, मेरे को भी स्ट्राइक कर गया, लेकिन मैं थोड़ा सा इसको ट्विस्ट करके लेके चल रहा हूं। अब बच्चे चौबीस गड़बड़ कर दिया, ध्यान सुनना बच्चे, दो निकाल दिया तो आप सारे बच्चे इसको क्या बारह नहीं लिखोगे, क्योंकि बारह दूना चौबीस होगा, तभी तो वैल्यू आसानी से नहीं मिल पा रही है। तो यही तो हमें पकड़ना है कि हम गलतियां भी करते हैं तो वो भी पहचान आना चाहिए। ध्यान सुनिए बच्चे, चौबीस था, इसका मतलब दो गुना बारह लिखेंगे। अब बताओ बारह को तोड़ना क्या नहीं आता? अब आता है सर आसानी से, अभी तो गड़बड़ कर रहे थे सारे बच्चे बिल्कुल। अब देखो यार बारह, बारह को तोड़ते हैं यार तो चार तिया बारह होता है कि नहीं, चार और तीन सात होता है। लो कितने जल्दी से आपके आंसर मिल गया, चार तिया बारह, चार तीन सात होता है, चार प्लस तीन सात होता है, root two root two plus होगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, सारे बच्चे बिल्कुल सही हैं। अब बताओ बच्चे माइनस प्लस है तो क्या हम इस नंबर को प्लस में कंसिडर करेंगे? बस बच्चे बात खत्म हो गई। यदि कोई कोफिशिएंट होगा यहां पर तब तो इसको डिवाइड भी करना है, टाइप टू जैसा मैंने बताया वही टाइप लगाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद यदि हम बात करें तो वाई स्क्वायर, अब वाई स्क्वायर की बात करें तो कोई दिक्कत नहीं, कोफिशिएंट नहीं, बारह है बच्चे सीधा। अब बारह को जरा तोड़ो, बारह को कैसे तोड़ना बच्चे, रूट टू तो पहले दे दो, तो रूट टू यहां दे दिया और रूट टू यहां दे दिया, कोई दिक्कत नहीं हो किसी बच्चे को। अब सुनो अब क्या बात बनेगी, तो यार इस नंबर में से दो निकाल दिया तो बचा कितना, छह। अब छह को ऐसे तोड़ोगे भैया क्या बन जाए, पांच बन जाए, तो तीन दूना छह होता है, तो यहां तीन लगा दिया, दो लगा दिया, तीन और दो पांच हो गया। अब यार माइनस प्लस का मतलब क्या होता है, माइनस प्लस का मतलब दोनों वैल्यू प्लस होती है। बात खत्म हो गई भैया, चार यहां पर तीन यहां पे, इसका मतलब ये बड़ा, चार यहां पे दो यहां पे, इसका मतलब फिर से ये बड़ा, तीन यहां पे तीन यहां पे, मतलब ये दोनों बराबर, और तीन यहां पे बच्चे दो यहां पे, इसका मतलब ये बड़ा। अब सुनो, पहला एक नया ऑप्शन आपके पास सामने आया, जब आपके पास ग्रेटर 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 के साथ इक्वल टू जुड़ा हो प्यारे बच्चे, तो आप इसको हमेशा आंसर ग्रेटर इक्वल में लगाएंगे और यही इसका आंसर है। रीजनिंग मत लगा देना, रीजनिंग की गलती मत कर देना यहाँ पे कि ग्रेटर ग्रेटर इक्वल आएगा तो बच्चे ग्रेटर आंसर लगाना है ना। बच्चे मैथ्स में ये बात बहुत अच्छे से ध्यान रखना, ग्रेटर और इक्वल यदि कॉम्बिनेशन में आ रहे हैं तो दोनों को मिक्स करके आप लगाएंगे। सेम कंडीशन बच्चे लेस के साथ होती है, लेस इक्वल साथ में आ रहे हैं तो आपको less than equal to answer लगाना पड़ेगा और यही हमारी प्रॉपर स्ट्रेटेजी होगी क्वेश्चंस को बनाने की। समझे आप सारे बच्चे? एक अच्छा लेवल आपके साथ डिस्कस किया जा रहा है, तो इसी बात पे आप इस वीडियो को प्लीज लाइक नहीं किया तो लाइक करिए और शेयर जरूर करिए, राइट। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के साथ, क्या इसमें नया है चलिए समझने का प्रयास करिएगा इस क्वेश्चन को। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके सामने लग चुका है, बहुत बढ़िया से इस क्वेश्चन को समझिएगा, देखिएगा। आपको सबसे पहले इस नंबर में क्या करना है प्यारे बच्चे, मल्टीप्लाई करना है। तो आठ का पांच गुना बच्चे होता है चालीस। तो यार चालीस को यदि हम तोड़ के लिखें तो भाई हमें इस बार क्या चाहिए, रूट बच्चे, रूट टेन चाहिए। तो इस नंबर को रूट टेन यदि हम दोनों जगह लगा दें तो आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ क्या इसको चार इंटू दस लिख सकते हैं, मतलब दस को हमने बांट दिया, सिर्फ बचा कितना बचे, सिर्फ दो बचा है, सिर्फ दो। इस दो को तोड़ना है और चार बनाना बचे, तो यार आपके पास ये बात दो गुना दो चार होती है। बात ध्यान रखना। प्लस करना है बच्चे, चार एक कम चार मत लगा देना, चार और एक पांच हो जाएगा। हमें क्या चाहिए, प्लस माइनस करने पे बीच वाली नंबर चाहिए। अब बताइए इसको डिवाइड बाय किससे करना पड़ेगा, पांच से भी डिवाइड करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि आप सारे बच्चों को बहुत अच्छे से पता है, क्योंकि आपके पास क्या है भाई, यहाँ पे कोफिशिएंट है इस बार, इस वजह से हमें इस नंबर को क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो आप मुझे बताइए, यदि हम इसके अब साइन और देख लें, यदि माइन प्लस यहाँ पे, यहाँ पे भी प्लस है, तो बच्चे क्या हो जाएगा, ये वैल्यू माइनस में चली जाएगी। ध्यान समझिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दूसरे इक्वेशन की ओर यदि नजर बढ़ाएं तो थोड़ा सा आप करेक्शन कर लेना बच्चे, ये दो नहीं होगा, इसको तीन बना लेना, ये थ्री होगा बच्चे, इसको थ्री ट्रीट कर लेना, सुधार लीजिएगा, क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा। अब सुनो, पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, राइट, मल्टीप्लाई करेंगे तो यार कितना होगा, तो देखो चार का दो गुना करेंगे बच्चे आठ हो जाएगा, और रूट तीन का रूट थ्री से गुना करेंगे तो कितना आएगा, तीन ही तो आएगा। तो आप मुझे बताओ अब क्या बनाना बच्चे, पांच बनाना। तो पांच बनाना किसको नहीं आता यार, आठ और तीन का मिलन ही तो पांच बनाएगा, माइनस करेंगे तो पांच बनेगा कि नहीं बनेगा। तो आप मुझे बताओ प्लस और माइनस का केस क्या बनाएगा, माइनस प्लस बनाएगा प्यारे बच्चे, माइनस प्लस बनाएगा, ठीक है। अब बहुत ध्यान से सुनना, यहां पे क्रिटिकल सिचुएशन आपके सामने क्या आ सकती है, बहुत ध्यान सुनना। सुनो मेरे को एक चीज बताओ, पहले तो अब इस दोनों नंबर ये सेम ही है, कोई फर्क नहीं पड़ता। रूट टेन की वैल्यू क्या होगी हम ऑलमोस्ट निकालना चाहते हैं, रूट टेन। तो सुनो, आप ऐसे केस में जब फंस जाओ तो आपको ध्यान क्या रखना, रूट टेन के बाद कौन सा नंबर है जो परफेक्ट स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर है। तो भाई दस से आगे कौन आएगा, ग्यारह होगा क्या, नहीं, बारह होगा क्या, नहीं, तेरह होगा क्या, नहीं, चौदह होगा क्या, नहीं, पंद्रह होगा क्या, नहीं, सोलह ये होगा। तो आपको मालूम पड़ा कि सोलह आपके पास है, ये किसका है, चार का। अच्छा बच्चे इसके पीछे बताओ, इसके पीछे चलें बच्चे तो क्या होगा, रूट नाइन।
किसका होता बच्चे? तीन। मतलब इस टेन की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली यदि हम बात करें तो तीन से बड़ी है, तो हम ऑलमोस्ट यदि बात करें तो 3.1 के आसपास ले लें, 3.1 या 3.2, 3.5 नहीं ले सकते क्योंकि मिडिल में नहीं है, थोड़ी सी क्लोज है। तो यदि मैंने मान लो यहां पे 3.1 लिख लिया बच्चे, ध्यान सुनना, रूट टेन की वैल्यू यदि 3.1 लग दी तो इंटू 3.1 यदि यहां पे रख दिया तो बच्चे ये कितना हो गया 62, बात सही है। अब मुझे बताओ ये वैल्यू आपके पास 6.2 हो गई, इसको यदि 5 से डिवाइड करें, ध्यान सुनना, बहुत ध्यान सुनना, ये हो गया पांच एकम पांच और पांच चौको बीस, मतलब माइनस का 1.4 हो गया कि नहीं। माइनस का 1.4 यदि हम इस बात से कंपेयर करना चाहें, किससे, माइनस का 1.4, बच्चे ध्यान सुनना, इसको कंपेयर कर रहे हैं पहले माइनस एट से और माइनस का 1.4 कंपेयर करेंगे हम प्लस थ्री से। तो आप मुझे बताओ इस माइनस की वजह से ये वैल्यू बड़ी हो गई और इस माइनस की वजह से और इस माइनस की वजह से ये वैल्यू इधर हो गई, तो आप मुझे बताओ इस आंसर को क्या लगाओगे, अगेन सी एन डी लगाओगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, राइट। तो बहुत ध्यान से आप इन क्वेश्चन को बनाने का प्रयास करिए, इंपॉर्टेंट सीरीज है, इंपॉर्टेंट नंबर्स आपके पास हैं, दो टाइप मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं, आप इन टाइप की प्रैक्टिस करिए। आज हम इस वीडियो को यहीं कंप्लीट कर रहे हैं, इसी का अगला पार्ट देखना नहीं भूलना है, उसमें और अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो प्लीज इस वीडियो को कंप्लीट करिए प्रॉपर तरीके से, इसको दो दो तीन तीन बार इसको देखिए और दूसरों को भी दिखाइए। जितना ज्यादा आप इस वीडियो पे कमांड करेंगे उतने अच्छे नंबर्स आपके पेपर में बन रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए हम आज के लिए इस वीडियो को यहीं समाप्त कर रहे हैं, राइट। तो प्लीज जिन बच्चों ने इस वीडियो को अभी तक अभी तक अभी तक नहीं देखा है प्रॉपर तरीके से, राइट, दोबारा देखिए, दोबारा देखिए। यहां तक यदि आपने वीडियो को देख लिया है तो अब आगे की वीडियो भी देखना नहीं भूलिए। तो इसको हम अगले वीडियो में जो पार्ट टू है, राइट, उस पार्ट टू में हम थोड़ा सा हाई लेवल के क्वेश्चंस लेके चलेंगे। यदि वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक किए, और यदि शेयर नहीं किया दोस्तों के साथ तो प्लीज शेयर कीजिए, और चैनल पे यदि नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाना है, और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, आप टेंशन फ्री हो जाइए, आपके पास नोटिफिकेशन पूछ जाएगा अनिल सर का, राइट। चलिए मिलते हैं इसी उत्साह उमंग के साथ अगले वीडियो में। Thank you so much.